Hello students. So this is my third video on cursive writing and as I have told you that within seven videos you will improve your handwriting and you will see the change in your handwriting. मैंने आपसे बच्चों बोला है कि आप एक पेज हैंड राइटिंग करके रख लें अपने पास और उसके बाद ये राइटिंग सीखने के बाद जब एक पेज आप दोबारा लिखेंगे तब आप खुद देखिएगा कि आपने कितनी अपनी राइटिंग इंप्रूव की। तो आई होप आपने फ़र्स्ट और सेकंड वीडियो को बहुत ध्यान से देखा होगा और जो जो मैंने आपको उसमें इंस्ट्रक्शंस दिए हैं उनको आपने फॉलो किया होगा। अगर आपने नहीं किया है तो आप शुरू से फ़र्स्ट वीडियो ऑन हैंड राइटिंग और सेकंड वीडियो और ये थर्ड वीडियो है, इसको देखें और फॉलो करें। ओके तो बच्चों ये आप देख रहे हैं कि ये फोर लाइन की कॉपी है। मैंने आपसे बताया था अगर आपके पास टू लाइन की कॉपी है तो आपको कैसे उसको फोर लाइन की बना लेना है। लेकिन मुझे लगता है कि जो बच्चे सीखना चाहते हैं उन्होंने सबने फोर लाइन की कॉपी अभी तक ले ली होगी। और नहीं ली है तो आप आगे पीछे ले लीजिए और इसको प्रैक्टिस करते रहिए। ओके तो अब मैं आपको स्टार्ट करूँगी सिखाना कर्सिव राइटिंग। मैंने आपको जो सिखाया था उस दिन, वो मैंने आपको सिखाया था। ये मैंने आपको लाइन के नंबर दिए थे वन टू थ्री फोर, ठीक है ना? ये लाइंस को हमने नंबर दे दिए थे, देख रहे हैं आप, दिख रहा है आपको? वन टू थ्री फोर, ये वन टू थ्री और ये फोर, ये हमने चार लाइन की कॉपी को चार नंबर दिए हैं। ये नंबर हम क्यों दे रहे हैं बच्चों? ताकि आपको जब मैं इंस्ट्रक्शन दे रही हूँ तो आप समझ जाएँ कि मैं कौन सी लाइन की बात कर रही हूँ। तो मैंने आपको उस दिन अल्फाबेट्स जो सिखाए थे वो आपको मैंने टू और थ्री लाइन के सिखाए थे, ठीक है? टू और थ्री लाइन के। तो आपने ये सब प्रैक्टिस करे। कई बच्चों ने मुझे उसकी फ़ोटोज़ खींच खींच के भेजी, बहुत अच्छा, very good and I really appreciate उन बच्चों को जो मेहनत कर रहे हैं और जो नहीं कर रहे हैं वो थोड़ा सा बच्चों ध्यान दो, क्योंकि ये बहुत बेसिक है और इंग्लिश लैंग्वेज अगर आपको अच्छी करनी है तो आपके इसके लिए राइटिंग बहुत इंपॉर्टेंट है। ओके, तो अब हम आज जो वीडियो लेंगे वो आज मैं आपको सिखाने वाली हूँ। तो जो हम अल्फाबेट्स लेंगे वन और थ्री के बीच में, किसके बीच में? वन और थ्री के बीच में, ठीक है। तो ये हमारी first line, second line, third line, fourth line, ठीक। तो आज हम वीडियोस लेंगे, सॉरी अल्फाबेट्स लेंगे फ़र्स्ट और थ्री लाइन के। तो अब हमने ए सीख लिया था, अब हम सीखेंगे वन टू थ्री लाइन के बीच में। तो कैसे हमारे हाथ का फ्लो देखिए आप, कैसे ऐसे ऊपर गया हाथ, ऐसे लाए नीचे, ऐसे, और ये बी, ठीक। दोबारा देखिए, ऐसे ऐसे हम ऊपर गए, ऐसे नीचे आया, ऐसे ऐसे बी। तो बच्चों ये फ्लो को ध्यान रखना है आपको, ठीक है, क्योंकि अभी तो आप एक एक अल्फाबेट बना रहे हैं तो आपको लगता होगा कि मैं ऐसे बना ले वैसे बना ले, लेकिन अगर आप फ्लो में बनाएँगे ना तो जब आप कर्सिव लिखेंगे, जब आप सेंटेंसेस लिखेंगे, तब आपको ये बहुत हेल्प करेगा। तो यही प्रैक्टिस करिए, इसको ही आदत में लाइए।
ओके, ये ऊपर ले गए, नीचे लाए, ये इधर मोड़ दिया। बस यही ध्यान रखना है कि हमारा फ़र्स्ट लाइन के ऊपर ना निकले और थर्ड लाइन के नीचे ना जाए। ये दो चीज़ का हमको ध्यान रखना है। और ये जो बी का जो डिस्टेंस है, ये देखिए, ये वाला, इसका ध्यान रखना है। ये बहुत चिपका के नहीं बनाना है, बहुत इसको दूर नहीं बनाना है, बिल्कुल पास में बनाना है, ऐसे। आ गया बी सबको। नेक्स्ट हमारा अल्फ़ाबेट है जो हम लेंगे डी। कैसे? पहले सी बनाते, सी बनाना सिखाया था मैंने आपको। बस सी को ही ऐसे करके थोड़ा सा तिरछा कर देना, बहुत सिंपल है। सी के लिए जैसे हम ऐसे ले गए हाथ अपना, फिर हम इसी को ऊपर ले गए, इसी को नीचे लाए, ये बन गया हमारा डी। देखिए ऐसे, फिर ऐसे करके हम वापस लाए, फिर हम इसको ऐसे ऐसे, ये डी। ठीक, सब बच्चे डी प्रैक्टिस कर लेंगे। उसके बाद हमारा नेक्स्ट अल्फ़ाबेट आता है एच। एच को हम कैसे बनाएँगे बच्चों? एच भी बहुत सिंपल है। पहले हमें हाथ को ऊपर लेके जाना है, फिर नीचे ऐसे लाए, फिर इसको यहाँ से इधर ये। तो जो हमारी सेकंड लाइन है उसके, उससे टच हो रहा है हमारा एच का ये। सभी अक्षरों में ये चीज ध्यान रखिएगा कि आपका सेकंड लाइन से टच हो। ये देखो, ये ऐसे सिंपल। अब मैं आपको इसको ब्रेक करके बना रही हूँ। ये देखिए ऐसे, ठीक, ऐसे ले गए, फिर ऐसे एच। हल्का सा हाथ को तिरछा रखना है। और अगर आपको तिरछा नहीं आ रहा है तो अपनी कॉपी को थोड़ा तिरछा कर लीजिए ऐसे। लेकिन आप जैसे भी करें इसको थोड़ा सा तिरछा, बहुत ज़्यादा तिरछा भी नहीं, बहुत क्रिकेट अच्छा नहीं लगता, थोड़ा सा तिरछा, तो वो कर्सिव जो राइटिंग होती है वो उसी खूबसूरत लगती है। नेक्स्ट हमारा आता है के। ठीक है, के को देखो भी सबको ये डंडा ऐसे ही सब में बनाना है। बी में भी हमने ऐसे ही बनाया, डी में भी ऐसे ही, डी में लास्ट में बनाया, बी में पहले बना दिया, एच में पहले बना दिया, के में भी सेम ऐसे ही बनाना है। ये ऊपर लेके गए, ऐसे लाए, फिर यहाँ से इसको दो पार्ट में डिवाइड कर दिया। जो सेकंड और थर्ड है इसको हमने दो में डिवाइड कर दिया, बराबर बराबर, देख रहे हो ऐसे। फिर ये देखो ये ऐसे किया, हम्म, ये ऐसे, फिर ये ऐसे के। कितना खूबसूरत लग रहा है के। आपको खुद बहुत मजा आएगा जब आपकी राइटिंग बहुत सुंदर हो जाएगी तो आपको मजा आएगा लिखने में, और टीचर्स भी आपको वेरी गुड वेरी गुड देंगे तो आपको कितना अच्छा लगेगा ना। इसलिए थोड़ा सा मेहनत अभी हम करेंगे। के, ओके, के के बाद अब हम आता है एल। तो एल तो हम सब में बना ही रहे हैं, एल तो हमको आ ही गया है, सबसे पहले हमने एल ही सीखा है। ये देखो एल कितना इजी है। एल बहुत मोटा नहीं करना है इसको, नहीं तो बहुत गंदा लगेगा। बस ज्यादा पतला भी नहीं करना, ठीक ठीक रखना, बैलेंस, बिल्कुल बैलेंस रखना है। राइटिंग बैलेंस का ही काम है बच्चों, देखो है ना, एल हो गया। अब आता है टी। टी बहुत इजी है, एल ही बनाया पहले और बस उसको बीच में से काट दिया, सेकेंड लाइन पे काट दिया। और मैं आपको हमेशा बोलती हूँ, always dot your I's and cut your T's.
After you have written the alphabet. पहले ऐसे नहीं करना है कि ऐसे लिखा और बीच में पहले टी काटा फिर ऐसे करा, नहीं, पहले आप पूरा इसको कंप्लीट कर लीजिए ऐसे, फिर इसको आप काट दीजिए, ऐसे पूरा कंप्लीट कर लीजिए, फिर आप इसको काट दीजिए। ओके बच्चों, तो आज हमने ये सीखा कि वन टू थ्री अल्फाबेट्स कैसे लिखने हैं। हमने टू टू थ्री कर लिए हैं, वन टू थ्री कर लिया है। बहुत स्लो हम चलेंगे, बहुत फास्ट नहीं भागना है, क्योंकि ये एक आर्ट है, ये एक कला है बच्चों, और इस कला को आप धीरे धीरे परफेक्शन लाइए। मैं, कई बच्चे क्या कर रहे हैं कि पूरा पूरा पेज लिखने लग जा रहे हैं। अभी मैंने आपको पेज लिखने को कहा ही नहीं है, आगे मत भागिए, जितना मैं बोल रही हूँ बस उतना ही करिए। अभी मैंने आपको सिर्फ टू और थ्री सेंटेंस, वो जो बोले हैं वाले सेंटेंस वाले, और वन और थ्री आज सिखाया, बस आप ये दो को करिए। नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको आगे सिखाऊंगी। तो इस तरह से आप धीमे धीमे करेंगे और इसी को प्रैक्टिस करें। कोशिश करिए कि बी का पूरा एक पेज लिखिए, है, डी का पूरा एक पेज लिखिए, एच का पूरा एक पेज, इनका पूरा पूरा एक पेज आप लिख लिख के प्रैक्टिस करिए, क्योंकि आप बहुत शुरुआत कर रहे हैं, आपका हाथ सभी सदा नहीं है, ठीक है। तो इसको आपको बहुत स्लोली और स्ट्रोक्स को ध्यान रखते हुए, दिशा को ध्यान रखते हुए आपको इसको बनाना है। ओके बच्चों, thank you, bye and subscribe the channel for more videos. Bye.